नमस्कार, welcome to Kairos UPSC, right time at the right moment. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा एमसीक्यू नए रंग रूप के साथ। सबसे पहले आपके सामने एक पहले क्वेश्चन दिख रहा होगा, consider the following statement with respect to Mekong Ganga cooperation. आपको मेकोंग गंगा कोऑपरेशन के बारे में क्या बताना है, करेक्ट सेंटेंस बताने हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहला सेंटेंस हम देख लेते हैं। It is an initiative between India and six Asian country. क्या बता रहा है, इंडिया और छः एशियन कंट्रीज के बीच में यह एक इनिशिएटिव हुआ है। दूसरा sentence, the foundation areas of cooperation under M G C. M G C का मतलब क्या होगा? एम जी सी का मतलब होगा मेकोंग गंगा कोऑपरेशन, ठीक है। तो M G C include tourism, culture, education and transport. देखिए ये बहुत ही जनरल सा सेंटेंस है, तो यह सेंटेंस आमतौर पे ऐसे जो मल्टीलेटरल कंट्रीज के बीच में कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो यह सेंटेंस सही होता है, तो यहाँ पे भी यह सही है। चलिए तीसरा सेंटेंस पढ़ते हैं। The M G C meetings are co-chaired alternatively. क्या लिखा है? Co-chaired alternatively every year between India and other Mekong countries. ये बात भी सही है। तो क्या तीनों के तीनों सही है? जी ना, पहला अभी हमने सही नहीं किया है। क्यों? क्योंकि पहला सही नहीं है। पहला में यहाँ पे इंडिया लिख दिया और यहाँ पे एशिया के छः लिख दिया ना, यही गलती किया है। यहाँ पे कुल मिला के छः है, वन प्लस छः नहीं, वन प्लस फाइव है, तो वन प्लस सिक्स जो है वो गलत है, जबकि वन प्लस फाइव सही है, यानी कि सिक्स नहीं, कितने, फाइव एशियन कंट्रीज और इंडिया के बीच में यह हुआ है। देखिए देखिए मेकोंग जो रिवर है यह साउथ एशियन कंट्रीज में और ख़ास तौर पे साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है, जबकि गंगा जो है, गंगा इंडिया में काफ़ी महत्वपूर्ण रिवर है। तो इन दोनों को, नदी को मिला के एक कोऑपरेशन की शुरुआत किया था, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे कितने पूछ, क्या पूछा है, how many sentences of the given are correct. तो भैया दो नंबर, तीन नंबर, दो सही है, एक गलत है, तो यहाँ पे आ जाएगा ऑप्शन टू, यानी कि सिर्फ दो सेंटेंस सही है। ठीक है, जो बात मैंने आपको बताई यही बात यहाँ पे लिखी है, लेकिन यहाँ पे आपको कंटेक्स्ट मिलेगा कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर एस जयशंकर ने अभी बारहवीं मेकोंग गंगा कोऑपरेशन एमसीजी की मीटिंग बैंकॉक में कंडक्ट किया है। ठीक है, चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन बता रहा है India recently launched the trade transaction in rupees with which country. देखिए ज़्यादातर पूरे वर्ल्ड का जो भी ट्रेड है वो किस में हो रहा है, रुपीज़ में हो रहा है, लेकिन अब धीरे धीरे सभी लोग किस में बढ़ रहे हैं, रुपी की ओर आगे बढ़ रहे हैं। तो इसी के बेस पे ये सवाल पूछा है कि इंडिया ने अभी कौन से कंट्री के साथ ट्रेड ट्रांजैक्शन किन में किए हैं, रुपी में करने की लॉन्च किया हुआ है। क्या यह नेपाल है, क्या बांग्लादेश है, म्यांमार है या श्रीलंका है? तो इनका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, बी यानी कि बांग्लादेश। ठीक है, देखिए अगर हम देख ली जाए तो फिलहाल देखिए अगर हम देखने जाए तो बांग्लादेश और इंडिया के बीच में ट्रेड ट्रांजैक्शन किन में करना की बात किया जा रहा है, रूपी में बात कर रहे हैं। ठीक है, और हाँ यह पहली बार है कि बांग्लादेश ने किसी दूसरे देश के साथ यूएस डॉलर के अलावा foreign country addition US dollar के अलावा उन्होंने कोई दूसरी करेंसी में ट्रेड करने की बात किया है। ठीक है, वैसे आपको पता होगा इंडिया ने रूस के साथ और रूस के पहले हमने कौन से ईरान के साथ हमने रूपी में ट्रेड करने की बात कही थी। ठीक है, चलिए आज आपका होमवर्क ये है कि आपको देखना है नोस्ट्रो अकाउंट और वोस्ट्रो अकाउंट, इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है। ठीक है, नोस्ट्रो और वोस्ट्रो काफ़ी टाइम से न्यूज़ में रहते हैं तो आपको पता होना चाहिए नोस्ट्रो अकाउंट किसको बोलते हैं और वोस्ट्रो अकाउंट किसको बोलते हैं। ठीक है, हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, which of the following statements is correct about the national multi dimension poverty index. चलिए आपको बताना है कि इनमें से मल्टी डायमेंशन पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में कौन से सेंटेंस सही है, करेक्ट पूछा है। ठीक है, चलो पहला sentence, as per this report 25.5 crore people moved out of the multi dimensional poverty between 2000 15 टू 16 एंड 2019 टू 21। चलो पहला सेंटेंस ये पूछ रहा है कि 2015-16 से और 2019-21 के बीच में कितने लोग, 25 करोड़, 25.5 करोड़ लोग मल्टी डायमेंशन पॉवर्टी से बाहर निकले हैं। दूसरा सेंटेंस बता रहा है कि यह नीति आयोग लॉन्च कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन से सेंटेंस सही है? देखो यह जो इंडेक्स है, यह इंडेक्स तो नीति आयोग जारी करता है, वो बात बिल्कुल सही है। दूसरी चीज़, यह भी अगर सही हो जाता क्योंकि बहुत सारे लोगों को हमने मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में से बाहर निकाला है 2015-16 और 19-21 इन दोनों के बीच के टाइम पीरियड में, लेकिन भैया इतने भी नहीं निकाले हैं कि हम 25.5 करोड़ बता दें, ठीक है। यह जो आंकड़ा है, यह आंकड़ा है 13.5 करोड़, ठीक है। तो आपको थोड़ा बहुत अंदा-, अंदाजा लगाना चाहिए कि कितने बंदे हैं, कितने लोग हैं जिनको हम पॉवर्टी से बाहर निकाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा ओनली टू करेक्ट। चलो देख लेते हैं इनके बारे में। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स कौन निकालता है? भैया निकालता है नीति आयोग। और फिलहाल उन्होंने बताया है कि 13.5 करोड़ लोगों को हमने बाहर निकाला हुआ है, ठीक है। देखिए अगर हम थोड़ा बहुत देखने जाए तो rural areas witness fastest decline in poverty from 32.59% to 19.28%। मतलब कि हमारे रूरल एरिया में बहुत तेज़ी से लोग एमपीआई में से बाहर निकल रहे हैं, ठीक है। यह और जो यह चीज़ है वो एक बढ़िया है, क्योंकि आप अर्बन एरिया में अगर पॉवर्टी को एलिमिनेट करना चाहेंगे तो बहुत सारी स्कीम उनको एक्सेस करवा पाएँगे, लेकिन रूरल एरिया में यह क्या है, यह एक डिफ़िकल्ट टास्क है, ठीक है। लेकिन हमारी गवर्नमेंट ने यह करके दिखाया है, ठीक है। तो यह एक अच्छी बात है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, consider the following statement with respect to PM mega integrated textile regions and apparel, यानी कि पीएम मित्रा स्कीम के बारे में आपको पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? करेक्ट सेंटेंस पूछ रहा है। चलिए पहला, the scheme will offer the opportunity to create an integrated textile value chain from spinning to garment manufacturing, ठीक है। मतलब कि आपके शुरुआत से लेके, स्टार्टिंग से लेके आपके प्रोडक्ट जब रेडीमेड हो जाते हैं, यानी कि कपड़ा एकदम पूरी तरह से कंप्लीट हो रहा है, वो कौन सी सिर्फ एक ही लोकेशन में हो जाए, उसी के लिए यह स्कीम लाई हुए हैं, ठीक है।
यह तो बात बिल्कुल सही है। दूसरा sentence, a special purpose vehicle owned exclusively by the centre will be set up for each park which will oversee the implementation of the project. देखिए बात बिल्कुल सही होती, यहाँ पे यह एक वर्ड नहीं होता। क्या लिखा है? एक्सक्लूसिवली बाय द सेंटर. नहीं भैया, यहाँ पे सेंटर और स्टेट दोनों का एक साथ मिलन हो रहा है, ठीक है। सेंटर और स्टेट दोनों मिल के पीएम मित्रा स्कीम को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि यह कोई सेंट्रल सेक्टर स्कीम नहीं है, यह सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूछा है कौन सा सेंटेंस करेक्ट है, और करेक्ट हो जाएगा सिर्फ ए, यानी कि ओनली वन। चलिए देख लेते हैं थोड़ा बहुत इस स्कीम के बारे में। यहाँ पे लिखा है कि पीएम ने अभी लॉन्च किया हुआ है फाउंडेशन स्टोन, कहाँ पे? दो मेगा टेक्सटाइल पार्क के बारे में बता रहे हैं, एक महाराष्ट्र और एक गुजरात में, ठीक है। और यह क्या करेगा? To create an integrated textile value chain right from spinning weaving to processing, dyeing, printing, garment manufacturing, यह सारी चीज़ें यह प्रोवाइड करवाएगा हमें, ठीक है। चलिए आपको बताना है कि भारत में जो हमारे कॉटन की एक फेमस ब्रांड है उसका नाम क्या है, ठीक है। क्या बताना है? भारत में कॉटन की जो फेमस ब्रांड है उस ब्रांड का नाम क्या है। चलिए आगे जाने से पहले एक और बता दूं कि यह सेंट्रल और स्टेट के दोनों के साथ बनाए हुए हैं और इस स्कीम को इम्प्लीमेंट ऑब्वियसली कौन कर रहा है? टेक्सटाइल मिनिस्ट्री कर रही है, ठीक है। तो चलो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है exercise nomadic elephant which began recently is conducted between India and. चलिए आपको बताना है एक्सरसाइज नोमेडिक एलिफेंट किन दो देशों के बीच हुआ, इंडिया और वियतनाम, कंबोडिया, इंडोनेशिया या मंगोलिया। चलिए सही आंसर क्या आएगा? मंगोलिया आएगा, ठीक है। मंगोलिया सही आंसर आएगा क्योंकि नोमेडिक एलिफेंट जो एक्सरसाइज है यह एक्सरसाइज इंडिया और मंगोलिया के बीच हो रही है और यह कहाँ पे हो रही है? उलान बाटार में। उलान बाटार कहाँ पे आया है? यह आया है मंगोलिया में, ठीक है। चलो चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेगमेंट यानी कि स्टेटिक क्वेश्चन की ओर। सबसे पहला स्टेटिक क्वेश्चन आपके सामने है, क्या पूछ रहा है?
In the area cover under the panchayat, यानी कि extension to the schedule area, जिसको हम क्या बोलते हैं, पेसा एक्ट, कब आया था? 1996 में। Which is the role power of Gram Sabha. हमें पेसा एक्ट के अंतर्गत हमें क्या बताना है? हमें बताना है ग्राम सभा के पावर के बारे में, ठीक है। करेक्ट पूछा है तो पहला sentence, Gram Sabha has the power to prevent alienation of land in the schedule area. जी हाँ, ग्राम सभा के यह पास पावर होता है कि कोई भी लैंड को अगर कोई दूसरे चीज़ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि शेड्यूल एरिया की लैंड है, तो उसको क्या कर सकता है, प्रिवेंट कर सकता है। तो पहला सेंटेंस बिल्कुल सही है। दूसरा sentence, Gram Sabha has the ownership of minor forest produce. यह भी बिल्कुल बात सही है। देखो, हमारा जो एक गांव रहता है, गांव में सभी जगह पे तो हमारी बस्ती नहीं होती है, कुछ जगह ही बस्ती होती है, ठीक है। तो बाकी की जगह पे क्या होता है, बाकी की जगह पे होता है खेत खलियान होते हैं। लेकिन कुछ ऐसे बंजर भूमि जो होती है या फिर इन भूमि में जंगल भी होता है, जो फॉरेस्ट होते हैं, तो उन फॉरेस्ट में अगर कुछ प्रोड्यूसेस होते हैं, जैसे कि आप छोटे-छोटे पत्ते गिन लो, किसी पेड़ की आप मूल ले लो, कोई फल ले लो, तो इन सारी चीज़ कौन लेके जाएगा, इस चीज़ का डिसाइडर ग्राम सभा होते हैं, क्योंकि वही इनका ऑनर होते हैं। तो दूसरा सेंटेंस भी सही है। चलो अब देखते हैं तीसरा sentence. Recommendation of Gram Sabha is required for, क्या बोल रहे हैं, सलाह चाहिए किसकी, ग्राम सभा की सलाह नहीं, रिकमेंडेशन मतलब उन्होंने प्रस्ताव दिया होना चाहिए। Required for granting prospecting licence और mining lease for any minerals in the schedule area. अगर आपको शेड्यूल्ड एरिया में कुछ भी माइन करना है तो ग्राम सभा भी हमें क्या चाहिए, रिकमेंडेशन चाहिए। ये बात आधी सही है आधी गलत है, क्योंकि यहाँ पे एनी लिखा हुआ है। सो माय डियर फ्रेंड्स, अगर यहाँ पे सिर्फ माइनर लिखा होता, क्या लिखा होता, माइनर लिखा होता तो बात सही थी, क्योंकि एनी का मतलब माइनर और मेजर दोनों आ जाते हैं, ठीक है। अब आप एक चीज़ सोच लो, अगर किसी गांव में हमें यूरेनियम मिला या फिर थोरियम मिल रहा है, ठीक है, तो यूरेनियम मिल रहा है तो क्या हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट उसका एक्सट्रैक्शन करने के लिए क्या गांव सभा के ऊपर डिपेंड रहेंगी क्या?
बिल्कुल नहीं रहेगी। इसीलिए यहाँ पे तीसरा नंबर सेंटेंस गलत साबित हो रहा है। अब जैसे ही तीसरा गलत हुआ हमारा आंसर आ जाएगा बी, वन एंड टू, क्योंकि तीन यहाँ पे है तो सी नहीं आएगा, तीन यहाँ पे है तो डी नहीं आएगा, और दूसरा सही है तो यहाँ पे वन एंड टू दोनों आएंगे। ठीक है, चलो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, A college student desire to get elected to the municipal council of his city. क्या बोल रहे हैं कि कॉलेज जाने वाला बच्चा अपने म्यूनिसिपल काउंसिल में इलेक्ट होना चाह रहा है। ठीक है, अब the validity of his nomination would depends on the important condition among others that. तो उनका जो नामांकन पत्र है वो किन चीज के ऊपर डिपेंड है। He obtains permission from the principal of his college. क्या उसको कॉलेज के प्रिंसिपल से परमिशन चाहिए? He is a member of political party. क्या उसको पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर होना चाहिए? His name figures in voter list. क्या उनका नाम वोटर लिस्ट में होना चाहिए? और लास्ट वाला ऑप्शन पूछ रहा है, he files a declaration owing allegiance of the constitution of India. देखिए ऐसा तो कुछ है नहीं, आपको पता है कि आपको कहीं पे भी अगर इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना है तो उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के एरिया में आपका क्या होना चाहिए, आपका वोटर लिस्ट में नाम होना चाहिए। तो ए गलत, बी गलत, डी गलत, सही हो जाएगा हमारा सी आंसर। ठीक है, चलो तो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने पूछ रहा है, they are people of yellow complexion. कैसे लोग की बात कर रहे हैं? Yellow complexion, oblique eyes, high cheek bones, space sparse hair and medium height. चलो ये किन के बारे में बता रहे हैं? Nomadic Aryans, sorry Nordic Aryans, Austrics, Negroids और मंगोलॉइड्स। चलो आपको बताना है कि ऐसे कौन लोग होते हैं इन चारों में से जिनके येलो कॉम्प्लेक्शन होते हैं, ऑब्लिक आइज होती है, हाई चेक बोन होता है, स्पर्स हेयर होते हैं। ठीक है, देखो वर्ल्ड जियोग्राफी में आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बारे में पढ़ना है। ठीक है, और यह डिफरेंट डिफरेंट ट्राइब्स के जो भी स्ट्रक्चर है उनके बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। यह जो क्वेश्चन है यह UPSC के पीवाईक्यूज है। ठीक है, तो UPSC ने जो पूछा है उसी की हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। चलो तो यहाँ पे सही आंसर आएगा मंगोलॉइड। क्या आएगा? मंगोलॉइड। ठीक है, चलो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, about fifty percentage of world population is concentrated between the latitude of. क्या पूछ रहा है कि दुनिया की 50% जनता कौन से लैटिट्यूड के बीच में है। देखो पहला ऑप्शन पूछ रहा है पाँच नॉर्थ, बीस नॉर्थ, बीस नॉर्थ, चालीस नॉर्थ के बीच में, चालीस नॉर्थ, साठ नॉर्थ के बीच में, बीस साउथ और चालीस साउथ के बीच में। चलो आपको पता होगा कि लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड क्या होता है, ठीक है। यह मान लेते हैं कि हमारा इक्वेटर है, तो इक्वेटर की पोजीशन कौन सी है, जीरो डिग्री है। ओके, अब यहाँ पे ज़्यादातर जो लोग होते हैं वह इन्हीं एरिया के बीच में है वर्ल्ड में, ठीक है। तो ये कौन सा हो गई लाइन हमारी, ये लाइन हो गई हमारी बीस, उसके बाद आएगी चालीस, ठीक है। अगर आप वर्ल्ड मैप उठा के देख लो तो आपको पता चलेगा कि सारे जो दुनिया के लोग हैं उनमें से फिफ्टी परसेंटेज लोग कहाँ पे रहते हैं, बीस नॉर्थ से फोर्टी नॉर्थ, यानी कि ऑप्शन बी, ठीक है। चलो चलते हैं हमारे आज के लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन आपको पूछ रहा है which one of the following is incorrect. क्या पूछ रहा है, incorrect in respect of local government in India. देखो भारत में लोकल गवर्नमेंट के बारे में कौन सा सेंटेंस गलत है यह पूछ रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन ए क्या बोल रहा, बता रहा है, according to the Indian constitution local government is not an independent tier in the federal system. बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पे एक सेंट्रल गवर्नमेंट है और सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ साथ कई सारे क्या है, स्टेट गवर्नमेंट है, ठीक है। और यह एक फेडरल स्ट्रक्चर है, यह हमारे यहाँ पे यूनिटरी स्ट्रक्चर नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि स्टेट हो गया और इन स्टेट के पैरेलल हमारे यहाँ पे पंचायती राज और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, ऐसा नहीं है। तो ए सही है। दूसरा, thirty percentage of the seat in local bodies are reserve for women, बिल्कुल बात सही है, लेकिन यहाँ पे थर्टी नहीं, कितनी आएगी, थर्टी थ्री परसेंट आएगी। देखा UPSC किस हिसाब से हमारे माइंड के साथ गेम प्ले करती है, ठीक है। तो ऑप्शन बी हो गया गलत और यही है हमारा सही आंसर। लेकिन फिर भी हम ऑप्शन सी और डी देख लेते हैं। ऑप्शन सी बता रहा है local government finance are to be provided by a commission. बिल्कुल लोकल गवर्नमेंट को फाइनेंस कौन प्रोवाइड करवा रहा है, कमीशन प्रोवाइड कर रहा है। आपको पता होगा finance commission, state finance commission, ठीक है। अभी फाइनेंस कमीशन कौन सा चल रहा है, अभी पंद्रहवा चल रहा है, और state finance different different state में डिफरेंट डिफरेंट स्टेट फाइनेंस चल रहा है, ठीक है। ऑप्शन डी देख लेते हैं, election to local bodies are to be determined by a commission. बिल्कुल कमीशन की बात कर रहा है। यहाँ पे हमारे जो लोकल गवर्नमेंट की अगर इलेक्शन की बात करते हैं तो इनके लिए कौन है? इनके लिए स्टेट इलेक्शन कमीशन काम करता है। तो हमारे सी भी सही है, डी भी सही है, लेकिन बी गलत है, जो कि हमारा आंसर है। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। आने वाले टाइम में ऐसे ही क्वेश्चन के लिए मिलते रहेंगे, तब के लिए धन्यवाद।